We also sell.
भारत और चीन के व्यापारी धंधे की बारीकियों में व्यस्त है। वैसे आमतौर पर दोनों देशों के व्यवसायी एक दूसरे को शक की नज़र से देखते हैं। ऐसे ही बैठकों की वजह से ये दोनों देश दवाओं के बिजनेस में छाते जा रहे हैं, लेकिन भारत इससे ज़्यादा खुश नहीं है। भारत की स्वास्थ्य सेवाएं कई ज़रूरी जीवन रक्षक दवाओं पर निर्भर करती है। हाल के वर्षों में चीन से एंटीबायोटिक दवाओं का आयात दुगना हुआ है। भारत आज अरबों डॉलर की दवाओं का आयात करता है, जिनमें साधारण दर्द निवारक पैरासिटामोल और एस्पिरिन से लेकर ज़रूरी एंटीबायोटिक शामिल है। पेनिसिलिन समूह की एंटीबायोटिक दवाओं का अब भारत में उत्पादन नहीं होता। भारतीय कंपनियां इन हालात के लिए सरकार को दोषी मानती है। उनका कहना है कि भारत में ब्यूरोक्रेसी के चलते दवाएं बनाने में इस्तेमाल होने वाले एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट तैयार करना मुश्किल हो रहा है। एसके फार्मास्यूटिकल जैसे कंपनियां अब ज़्यादा मुनाफे वाली दवाइयां ही बना रही है। हालांकि उनका कहना है कि ज़्यादा उत्पादन की तरफ लौटना मुश्किल नहीं है।
It is just that artificially China became so much more competitive and uh, Indian companies had no incentive to continue production.
ये सच है कि चीन ज्यादा प्रतियोगी हो गया है और भारतीय कंपनियों के pass उत्पादन में बने रहने के फायदे खत्म हो गए हैं, इसीलिए हम बाहर भी हो गए हैं।
So we are out of it, but we can bring back. There is, um, it is not too late at all.
अगर सरकार जल्द कार्रवाई करे तो 10 साल में चीजें बदल सकती हैं।
If the government acts correct very quickly, things can turn around in less than 10 years.
ऐसा नहीं है कि सरकार कुछ नहीं कर रही है। भारत चाहता है कि चीनी कंपनियां भारत में कच्चा माल तैयार करें। उनकी मदद के लिए सरकार बड़े पैमाने पर दवा और रसायन क्लस्टर बना रही है। ऐसा ही एक प्रोजेक्ट है मैंगलोर इकोनॉमिक जोन। कारोबारी रविंद्र सेठी इस प्रोजेक्ट के आधार पर चीन को मेगा इंडस्ट्रियल पार्क का आइडिया बेच रहे हैं।
What these guys are looking after is that you should have steam.
चीनी चाहते हैं कि आपके पास बिजली, पानी के अलावा कचरे के निपटारे की अच्छी व्यवस्था हो, क्योंकि ये प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग होते हैं।
सवाल है कि क्या चीन प्रदूषण फैलाने वाले अपने कुछ इंडस्ट्री को भारत शिफ्ट करेगा? अगर वो तैयार भी हो जाए तो भारत में स्वास्थ्य सुरक्षा को लेकर आशंकाएं बनी रह सकती है। शिल्पा कन्नन, बीबीसी, दिल्ली।
भारतीय दवा कंपनियां कच्चे माल के लिए चीन पर निर्भर। इसी विषय पर हमने बात की इंडियन ड्रग मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के महासचिव दारा पटेल से और पहला सवाल पूछा कि भारतीय फार्मा कंपनियां क्यों हैं चीन पर इतनी निर्भर।
1990 में हमने उदारीकरण किया था, तब हमने हमारे इंपोर्ट ड्यूटीज़ कम कर दिए थे। बाकी जो बैंक्स की सुविधाएं थी वो हमने कम कर दी और विश्व में जो हो रहा था वो हमने कर दिया। इसके लिए हमारे एपीआई मैन्युफैक्चरर्स को काफ़ी प्रॉब्लम्स हो गए थे और चाइना ने वो सब सेम रखा।
अभी चाइना में बैंक रेट्स कम थे, इंपोर्ट ड्यूटीज ज़्यादा थी, एक्सपोर्ट के इंसेंटिव्स उन्होंने काफ़ी बढ़ा दिए, हमारे एक्सपोर्ट इंसेंटिव्स कम होने लगे। इसकी वजह से हमको हमारे एपीआई मैन्युफैक्चरर्स जो है उनको काफ़ी दिक्कत हुई है।
दारा पटेल जी, ये बताइए कि भारतीय कंपनियाँ इस कच्चे माल को अपने ही देश में बनाने की दौड़ में कब और कैसे पिछड़ गई?
चाइना की गवर्नमेंट जो है, चाइनीज़ गवर्नमेंट जो है, वो काफ़ी सुविधाएँ देती है एपीआई मैन्युफैक्चरर्स को। और जैसे मैंने बताया, हमारी गवर्नमेंट को ऐसी सुविधाएँ नहीं देती थी जिससे इंडस्ट्री को प्रोत्साहन मिले, तो इसकी वजह से हमारे दाम बढ़ गए और चाइनीज़ दाम बहुत कम हो गए। और एक और चीज़ हमें जाननी है कि जाना जानना चाहिए कि चाइना में 40 प्रतिशत कंपनीज जो है, जो दवाइयाँ बनाती है, जो एपीआईज बनाती है, वो सब गवर्नमेंट कंट्रोल्ड कंपनीज है। तो गवर्नमेंट उनको बहुत सपोर्ट देती है, इस वजह से उनके दाम बहुत कम रहते हैं, बहुत कॉम्पिटिटिव रहते हैं। तो हमारे जो फॉर्मुलेटर्स है वो सब चाइनीज़ मटेरियल लेना चालू कर दिया और हमारे जो इंडस्ट्री के लोग थे, हमारे एपीआई मैन्युफैक्चरर थे, उनकी सब यूनिट से धरी की धरी रह गई और इसके लिए काफ़ी बंद भी हो गई। अब ऐसा हो गया है कि वी आर टोटली डिपेंडेंट, हम बिल्कुल निर्भर है चाइना के ऊपर।
दारा पटेल जी, आपके मुताबिक चीन पर निर्भरता को कम करने के लिए क्या किया जाना चाहिए?
सबसे पहले तो हमारी जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स है उनको फिर से रिवाइव करना चाहिए और उन्हें एक ही मार्गदर्शन देना चाहिए कि आप लोग अब जो एपीआईज हमें नहीं मिल रहे हैं या जो एपीआईज हमें ज़्यादा दाम में मिल रहे हैं, वो एपीआईज आप बना के हमारे इंडियन फॉर्मुलेटर्स को दीजिए, एक वो सुविधा हो जाएगी। फिर हमारे हमारे बैंक के जो ब्याज है वो हमको कम करने पड़ेंगे। तो हमने ये भी कहा है हमारी गवर्नमेंट को, और ये कहा है कि हमारी कैपेसिटीज़ बढ़नी चाहिए। अब चाइना का माल क्यों कम दामों में बिकता है? क्योंकि एक प्लांट एक ही एपीआई बनाता है और इतने बड़े पैमाने पे बनाता है कि उनका कोई मुकाबला ही नहीं कर सकता है। ज़मीन के दाम कम कर दीजिए, ज़मीन उनको एकदम कम दामों में दीजिए।